नमस्कार मित्रों, राजस्थान सरकार द्वारा सभी सरकारी कर्मचारियों के लिए राजस्थान गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम यानी कि RGHS की सुविधा उपलब्ध कराई गई है। इसमें आपकी सैलरी से प्रीमियम वेतन अनुसार कटती है और उस प्रीमियम के अनुसार ही आपको OPD की सुविधा भी उपलब्ध कराई गई है। मित्रों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि इस RGHS स्कीम के द्वारा हम किस प्रकार से OPD की सुविधा ले सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी हम इस प्रकार का वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। आइए शुरू करते हैं। RGHS स्कीम में OPD की सुविधा लेने के लिए सबसे पहले आपको RGHS विभाग द्वारा जारी की गई OPD हॉस्पिटलों की इस लिस्ट में चेक करना होगा कि किस हॉस्पिटल में आपको सुविधा अनुसार दिखाना है। जैसे ही आप इस हॉस्पिटल में पहुंचते हो तो इस प्रकार का एक OPD RGHS काउंटर आपको दिखाई देगा। जैसे ही आप इस काउंटर पर जाते हैं तो काउंटर पर आपसे ओरिजिनल आईडी और आपका rghs card जो कि आपने डाउनलोड किया गया है वो मांगेंगे। जैसे ही आप ये कार्ड और आपकी आईडी आप उपलब्ध कराएंगे उसके बाद हॉस्पिटल कर्मचारी आपको इस प्रकार की एक स्लिप उपलब्ध कराएगा। ये स्लिप लेकर आप सीधे डॉक्टर के पास जाएं, जहां जिस डॉक्टर को भी आपको दिखाना है। जैसे ही ये स्लिप लेकर आप डॉक्टर के पास पहुंचते हैं तो वो आपको चेक करके सुविधा अनुसार आपकी जांच लिखेगा या आपको जो भी मेडिसिन लिखेगा। अगर आपको वो जांच लिखते हैं तो आप संबंधित विभाग में जाकर जांच करवाइए और उसके बाद डॉक्टर को वापस आकर वो जांच दिखाकर आप मेडिसिन लिखवाइए। उसके बाद आप मेडिकल स्टोर पर जाइए और सबसे पहले ये कंफर्म कर लें कि जो भी मेडिसिन डॉक्टर साहब ने आपको लिखी है वो मेडिसिन इनके पास उपलब्ध है या नहीं, क्योंकि एक बार अगर आपकी स्लिप रजिस्टर्ड हो गई तो उसके बाद में आप मेडिसिन चेंज नहीं करवा सकते हैं। अगर कोई भी दवाई मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध नहीं है या वो पेड है तो आप दोबारा डॉक्टर साहब के पास जाकर उस मेडिसिन को चेंज करवा लें। उसके बाद में आप फिर उसी OPD वाले काउंटर पर जाइए जहां पर आपकी ओरिजिनल आईडी जमा है। यहां आपकी स्लिप को वो रजिस्टर्ड करेंगे और आपकी RGHS पर वो इस स्लिप को अपलोड करेंगे। जैसे ही ये अपलोड हो जाती है उसके बाद में आप दोबारा मेडिकल स्टोर पर जाकर अपनी मेडिसिन लें। मित्रों, इस प्रकार से आप RGHS की OPD सुविधा ले सकते हैं। अगर इस वीडियो से संबंधित आपको कोई भी प्रश्न करना है तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। मित्रों, आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
सब्सक्राइब कीजिए anmol teachers को एजुकेशन संबंधी वीडियो तुरंत पाने के लिए।